okto app क्या है, कैसे काम करता है, किस प्रकार से आप मल्टीपल ऑप्शंस को यूज करके नया अकाउंट बनाएंगे, प्राइवेट की का बैकअप किस प्रकार से लेंगे, किस प्रकार से सेटअप करेंगे, अगर आपको कोई एरर आता है तो किस प्रकार से फिक्स करेंगे, इसके अलावा किस प्रकार से आपको okto app को यूज करना है और भी बहुत कुछ इस वीडियो के माध्यम से डिटेल में जानेंगे। इसके अलावा अगर आप और अधिक okto app के बारे में सीखना चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में okto app के प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। अब सबसे पहले स्टेप है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन के लिंक को फॉलो करना है, या फिर अगर आप आईफोन यूज करते हैं तो ऐप स्टोर से आप okto app के एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे। अगर आप एंड्रॉइड मोबाइल यूज करते हैं तो प्ले स्टोर से आप एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेंगे। जैसे आप okta app के एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, फर्स्ट लुक कुछ ऐसा आपको देखने के लिए मिल जाता है। बहुत ही Simple इंटरफेस है। नीचे आपको ऑप्शन मिलते हैं तीन। फर्स्ट ऑप्शन आपका सेलेक्ट होगा अर्न वाला। अर्न वाले ऑप्शन में आपको काफी सारे टोकन्स दिखाई देंगे जिनको आप स्टेकिंग करके रिवॉर्ड्स कमा सकते हैं, या फिर आप Simple लैंग्वेज में ऐसे भी मान सकते हैं जिस प्रकार से हम बैंक में एफडी के रूप में पैसे डिपॉजिट करते हैं और हमें बैंक सेवन परसेंट, एट परसेंट के समथिंग इंटरेस्ट देता है हमारे पैसे पे, उसी प्रकार से आप अपने क्रिप्टो को फिक्स डिपॉजिट करते हैं और आपको यहाँ पर जितना भी परसेंटेज लिखा हुआ मिल रहा है उतना परसेंटेज आपको मिलता है। सबसे पहले समझते हैं कि अकाउंट किस प्रकार से बनाना है। सो ऊपर आपको ऑप्शन मिलेगा यूजर का, आप यूजर के लोगो पे क्लिक करेंगे, कुछ इस प्रकार के ऑप्शंस आपको दिखाई देंगे। अकाउंट बनाने के लिए रजिस्टर का आपको ऑप्शन मिलेगा, यहाँ क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में फिलहाल आपको दो ऑप्शन मिलते हैं। पहला ऑप्शन आपको मिलता है मेल का, या फिर आप बोल सकते हैं कि आप अपने ईमेल आईडी के माध्यम से अकाउंट बना सकते हैं। दूसरा ऑप्शन आपको मिलता है CoinDCX का। CoinDCX का ऑप्शन आपको इसलिए मिल रहा है क्योंकि जो okto app को बनाया गया है वो CoinDCX की तरफ से ही बनाया गया है। सो फॉर एग्जाम्पल आप एक ऐसे यूजर हैं जिन्होंने CoinDCX पर अपना अकाउंट नहीं बना रखा है, आप सिर्फ okto app को यूज करना चाहते हैं, आपको CoinDCX से कोई लेना देना नहीं है। सो आपको यहाँ ईमेल वाला ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर अपना ईमेल आईडी डालना होगा, जिस भी ईमेल आईडी से आप अपना अकाउंट बनाना चाहते हैं। ईमेल आईडी डालने के बाद में आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद में आपने फिलहाल जो ईमेल आईडी डाली होगी उस पर आपको ओटीपी भेजा जाएगा। आपको कुछ इस प्रकार से आपने जो ईमेल आईडी प्रोवाइड करवाई है उस पर ओटीपी मिलेगा। जो भी ओटीपी आपको मिलता है वो ओटीपी आप प्रोवाइड करवाएंगे। मुझे जो भी ओटीपी मिला है वो ओटीपी मैं यहाँ डाल देता हूँ। जैसे मैंने ओटीपी डाला मुझे नेक्स्ट पेज पर भेजा जाएगा, जो कि होगा पासवर्ड सेटअप का। पासवर्ड आपको यहाँ पर स्ट्रॉन्ग बनाने होंगे, सो उसके लिए आपको बहुत सारे वर्ड यूज करने होंगे। सो आपको जो फर्स्ट वर्ड है वो आपको यहाँ पर कैपिटल यूज करना है, उसके बाद में आप स्मॉल यूज करेंगे, उसके बाद में आप नंबर्स यूज करेंगे, उसके बाद में स्पेशल करेक्टर्स आप यूज करेंगे। मैंने अपने पासवर्ड यहाँ पर बना लिए हैं। उसके बाद में मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा।
नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद में आपसे बोला जाएगा कि आप सिक्स डिजिट का एक पिन बना लीजिए। आप जब भी अपने वॉलेट को ओपन करेंगे सो आपको इस पिन की जरूरत पड़ने वाली है। सो फॉर एग्जाम्पल मैं डेमो के लिए यहाँ कुछ भी पिन बना लेता हूँ। अब आपने फिलहाल जो पिन प्रोवाइड करवाए हैं वो वापस से आपको कंफर्म करने होंगे। सो वापस से मैं अपना पिन यहाँ कंफर्म कर देता हूँ। जैसे आपके पिन कंफर्म हो जाएंगे सो आप अपने फेस आईडी को यहाँ पर अनेबल कर सकते हैं। मैं ओके पे क्लिक करूंगा। जैसे मैं ओके पे क्लिक करूंगा तो फेस आईडी को डिटेक्ट करेगा। उसके बाद में आपको थोड़ी देर वेट करना होगा, आपका जो वॉलेट है वो क्रिएट किया जाएगा। इसमें फाइव टू टेन सेकेंड लग सकते हैं, सो आपको वेट करना होगा। उसके बाद में आपको लिखा आएगा कि आपका जो वॉलेट है वो क्रिएट हो चुका है, आप ओके पे क्लिक करेंगे। ये है पहला स्टेप अकाउंट बनाने का okto app पे, लेकिन अभी तक आपका काम कंप्लीट नहीं हुआ है। अगर आपने गलती से सिर्फ यही स्टेप फॉलो करके छोड़ दिया और अगर आपने एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर दिया और अगर आप अपने पासवर्ड भूल जाते हैं सो आप अपने वॉलेट को रिकवर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वॉलेट को रिकवर करने के लिए आपको फ्रेज चाहिए बारह डिजिट की, जिसको आप प्राइवेट की बोल सकते हैं या सिक्योरिटी की बोल सकते हैं, आप अपनी लैंग्वेज में कुछ भी बोल सकते हैं। सो आपको वो की हमेशा जल्दीबाजी नहीं करना है, वॉलेट बनाने के बाद में आपको की सेटअप भी कर लेना है ताकि आप चिंता मुक्त रहें। आपका अगर पासवर्ड आप भूल जाते हैं उस कंडीशन में। सो नीचे आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा सिक्योर your wallet वाला, बट अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिलता है सो आप ऊपर यूजर के लोगों पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपको काफी सारे ऑप्शन यहाँ मिल जाएंगे। आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा वॉलेट बैकअप रिकवरी वाला, जस्ट आप यहाँ क्लिक करेंगे। अब आपको ना यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेंगे या हो सकता है कि एक ऑप्शन मिले, मुझे नहीं पता कि आप कौन सा मोबाइल यूज कर रहे हो उसके अनुसार आपको ऑप्शन यहाँ पर मिलने वाले हैं। बट आपको डेफिनेटली जो ऑफलाइन रिकवरी वाला ऑप्शन है वो तो मिलेगा ही मिलेगा। अगर आप आईफोन यूज कर रहे हैं तो आप आई क्लाउड में भी जो आपके फ्रेज है ना उनको सेव कर सकते हैं। बट मैं कभी भी सजेस्ट नहीं करता कि भाई अपना जो आप ऑनलाइन है वो फ्रेज सेव करें, बाकी आपका डिसीजन है, आपको जैसा अच्छा लगे आप कर सकते हैं। सेकंड ऑप्शन आपको मिलेगा ऑक्टो रिकवरी फ्रेज वाला, जस्ट आप यहाँ क्लिक करेंगे। उसके बाद में कुछ बेसिक बातें हैं वो आपको बताई जा रही है कि भाई आप इंश्योर करें कि आपका जो भी फ्रेज है ना वो किसी के साथ भी आप शेयर नहीं करेंगे, ऑनलाइन आप स्टोर नहीं करेंगे। उसके बाद में अगर आपने जो फ्रेज है ना वो खो दिया तो आप अपना पैसा भी खो देंगे। एंड आपका जो फ्रेज है ना वो किसी के साथ भी आपको शेयर नहीं करना है और आपका जो वॉलेट है ना उसको आप ओपन कर पाएंगे अगर आप पासवर्ड भूल जाते हैं उस कंडीशन में। सो आपको यहाँ पर ये टिक कर लेना है तीनों। उसके बाद में शो रिकवरी फ्रेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद में आपसे पिन पूछा जाएगा जो फिलहाल आपने बनाया था, तो जो भी पिन आपने बनाया वो पिन आप प्रोवाइड करवाएंगे। उसके बाद में आपको बारह डिजिट के आपके जो प्राइवेट रिकवरी फ्रेज होंगे वो आपको दिखाई देंगे। सबसे पहली बात, आपको ये रिकवरी फ्रेज किसी के साथ भी शेयर नहीं करने हैं, आपके अलावा किसी को भी ये फ्रेज पता नहीं होनी चाहिए। अगर ये फ्रेज किसी को भी पता लग गए इसका मतलब आपका जो फंड है वो आपने रिस्क में डाल लिया है। मैं वीडियो बनाने के लिए आपको जो अपनी रिकवरी फ्रेज है वो दिखा रहा हूँ, क्योंकि ये वॉलेट वीडियो बनाने के लिए मैं यूज करने वाला हूँ, इसमें मैं कोई फंड नहीं रखने वाला हूँ। अगर मैं फंड रखता तो मैं भी आपको नहीं दिखाता।
इसके अलावा आपको ये की हमेशा एक से अधिक जगह लिख के रखनी है। ऑफलाइन हो सकता है कि एक जगह से कभी खो जाए तो दूसरी जगह से आप अपनी रिकवरी फ्रेज को यूज करके अपने वॉलेट को यूज कर पाएं। सो कुछ ही बेसिक बातें, इनका खासकर आपको ध्यान रखना है। जब आप अपनी रिकवरी फ्रेज को लिख लेते हैं उसके बाद में आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद में फिलहाल आपको जो बारह फ्रेज मिले हुए हैं उनको आपको वन बाई वन करके यहाँ पर टाइप करना है। कैसे करेंगे? फॉर एग्जाम्पल कि मेरा फर्स्ट नंबर पे था रिंकू, ठीक है, सो यहाँ पर मैं रिंकू टाइप करूंगा। उसके बाद में सेकंड नंबर पे था for example Sonu. So Rinku first word मेरा एंड होने के बाद में मैं स्पेस दूंगा, उसके बाद में मैं यहाँ पर लिखूंगा सोनू, उसके बाद में मैं स्पेस दूंगा, उसके बाद में थर्ड मेरा जो भी फ्रेज था वो मैं लिखूंगा, फोर्थ लिखूंगा। इसी प्रकार से मुझे बारह फ्रेज लिखने हैं, लेकिन एक फ्रेज कंप्लीट एंड होने के बाद में हमेशा मुझे स्पेस देना होगा। लेकिन जैसे ही मैं बारह फ्रेज लिख दूंगा तो तेरहवें फ्रेज जब मैं लिखूंगा ना तो बारहवां फ्रेज के बाद में मेरा कोई स्पेस नहीं होना चाहिए। जैसे ही मैंने बारहवां फ्रेज लिखा, फॉर एग्जाम्पल मेरा बारहवां फ्रेज यहाँ पे सोनू ही है, फॉर एग्जाम्पल लास्ट, सो मैं सोनू लिखने के बाद में ऐसे स्पेस नहीं दूंगा। सो आप अपने बारह फ्रेज जैसे ही लिख लेते हैं आपको यहाँ पर कंफर्म पे क्लिक करना है। जैसे ही आप कंफर्म पे क्लिक करेंगे आपका जो रिकवरी फ्रेज होगा ना वो सेटअप हो जाएगा और ये सेटअप करना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब आपका फाइनली जो वॉलेट बनाने का प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुका है।